हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? बच्चों, आज हम कक्षा आठ हिंदी वसंत भाग तीन में से पाठ नौ, पाठ का नाम है कबीर की साखियाँ। इस पाठ के बारे में आज हम पढ़ाई करेंगे। तो आइए बच्चों, हम इस पाठ की शुरुआत करते हैं। पाठ की शुरुआत करने से पहले हम यह पाठ किसके ऊपर लिखा गया है, इस पाठ में क्या लिखा है, उसके ऊपर हम आज पहले समझ लेते हैं। तो आइए बच्चों, हम पाठ की शुरुआत करते हैं। देखिए बच्चों, इन साखियों में कबीर दास जी कहते हैं कि हमें सज्जन पुरुष को उसके ज्ञान के आधार पर ही परखना चाहिए। अर्थात हमें व्यक्ति की पहचान उसके बाहरी रूप से न करके उसके आंतरिक गुणों के आधार पर करना चाहिए। हमें अगर कोई बुरी बात कह रहा है तो हमें ध्यान नहीं देना चाहिए। अगर उसे पलटकर बुरा भी नहीं कह, कहना चाहिए, नहीं तो बात बढ़ती जाती है। अगर एक व्यक्ति गाली देता है और सामने वाला तुरंत जवाब गाली के रूप में देता है, इस तरह से बात बढ़ जाती है, बिगड़ जाती है। अंत हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। उसकी कही हुई बातों को तुरंत हमें क्या करना है चाहे बच्चों, नज़रअंदाज करके वही खत्म कर देना चाहिए। आगे वो कहते हैं कि मनुष्य चंचल स्वभाव का होता है, वह माला तो दिन भर फेरता है और प्रभु प्रभु नाम लेता रहता है, किंतु उसका मन तो कहीं और भी भटक रहा होता है। वह हाथ से माला फेर रहा होता है और प्रभु नाम का नाटक कर रहा होता है। तो ऐसे कई सारे लोग रहते हैं, लेकिन उसका जो असली मन है वो वो कहीं और भटक रहा होता है, किसी और दिशा में सोच रहा होता है। अर्थात एकाग्र मन से ईश्वर को याद करने से ही ईश्वर मिलते हैं। तो अगर आप अपने मन पर लगाम नहीं लगाएँगे तो उसके भटकने पर रोक नहीं लगाएँगे तो ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। कबीर दास जी किसी को बड़ा या छोटा न समझने की बात कहते हैं तथा कहते हैं कि हमें छोटा समझकर किसी को दबाना नहीं चाहिए। कई बार छोटी चीज़ें भी बहुत दुख देती है। कबीर जी कहते हैं कि किसी को छोटा या बड़ा नहीं समझना चाहिए, किसी को छोटा समझकर उसे दबाना नहीं चाहिए, कुचलना नहीं चाहिए। कई बार छोटी चीज़ें भी बहुत बड़े दुख का कारण भी बन जाते हैं। वह यह भी कहते हैं कि अगर हमारे मन में शांति है तो हमारा कोई दुश्मन नहीं है। अगर हम अपना अहंकार छोड़ दे तो सब पर दया कर सकते हैं। इन दोहों में इनकी भाषा सरल और भावपूर्ण है। यह जो कबीरदास की साखियाँ है, इनकी भाषा बहुत सरल और भावपूर्ण अर्थात सबके समझ में आने वाली है और भाव से भरी हुई है। तो देखिए बच्चों, यहाँ तक आप सभी को समझ में आ गया। अभी यह पाठ पाठ में कबीरदास ने जी ने जो दोहे लिखे हैं वह दोहों में क्या कहना चाहते हैं उसके बारे में हम अभी पढ़ाई करते हैं। तो आइए बच्चों, हम शुरुआत करते हैं। इन दोहों में कबीर मानवीय प्रवृत्तियों को प्रस्तुत करते हैं। पहला जो दोहा है, पहले दोहे में कवि कहते हैं कि मनुष्य की जाति उसके गुणों से बड़ी नहीं होती। दूसरे दूसरे में कहते हैं कि अपशब्द के बदले अपशब्द कहना कीचड़ में हाथ डालने जैसा है। तीसरे दोहे में कवि अपने चंचल मन व्यंग कर रहे हैं कि माला और जीभ प्रभु के नाम जपते हैं, पर मन अपनी चंचल का त्याग नहीं करता। चौथे में कहते हैं कि किसी को कमज़ोर समझकर दबाना नहीं चाहे, क्योंकि कभी भी यही हमारे लिए कष्टकारी हो जाता है। जैसे हाथी और चींटी, एक छोटी सी ची, चींटी हाथी को बहुत परेशान कर सकती है। पांचवें दोहे का भाव यह है कि मनुष्य अपनी मानसिक कमजोर कमजोरियों को दूर करके संसार को खुशहाल और दयावान बना सकता है। तो यह इस दोहे में कहा गया है। अभी देखिए बच्चों, हम एक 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 दोहे के बारे में समझ लेते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे जाति न पूछो साध की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ रहा दो म्यान। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे इस दोहा में क्या कहा गया है? यहाँ पे साध, क्या कहा गया है? साध शब्द है। साध शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? साधु या सज्जन। साध शब्द का अर्थ क्या होता है? साधु या सज्जन। देखिए बच्चों, इस दोहा में दूसरा शब्द आया है ज्ञान। क्या शब्द आया है? ज्ञान। ज्ञान शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? जानकारी। क्या होता है? जानकारी। अभी मेल, देखिए बच्चों, मोल शब्द है। मोल शब्द का अर्थ क्या है? खरीदारी करना। क्या है? खरीदारी करना, यह मोल शब्द का अर्थ है। अभी देखिए यहाँ पे तरवार, तरवार शब्द है, दिखाई दे रहा है बच्चों, यहाँ पे तरवार शब्द है। तरवार शब्द का अर्थ होता है तलवार। क्या होता है? तलवार। और रहन, रहन शब्द है। रहन शब्द का अर्थ क्या होता है? रहने। क्या होता है? रहने। और दूसरा जो है इस दोहा में अंत में म्यान शब्द है। कौन सा शब्द है? म्यान शब्द है। म्यान शब्द का अर्थ यह होता है कि जिसमें तलवार रखी जाते हैं उसे क्या कहते हैं? म्यान कहते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला दोहा में क्या कहा गया है कि प्रस्तुत साखी हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन से ली गई गई है। इस साखी में कवि कबीरदास जी कहते हैं कि इसमें कबीर ने मनुष्य को जाति से ऊपर उठकर उसके गुणों की परख पर ध्यान देने के लिए कहा है। तो यह इस दोहा में कहा गया है। अभी देखिए इसमें कबीरदास कबीर दास जी कहते हैं कि हमें सज्जन पुरुष से उसकी जाति नहीं पूछनी चाहिए, अपितु उसका ज्ञान देना, देखना चाहिए। क्या देखना चाहिए? ज्ञान देखना चाहिए। अर्थात मनुष्य को उसकी जाति के आधार पर नहीं, उसके ज्ञान के आधार पर परखना चाहिए। क्योंकि जब जब हम तल, तलवार खरीदने जाते हैं तो उसकी कीम, कीमत म्यान देखकर नहीं लगाते हैं हम। तो यह कबीर कबीर दास का सही उत्तर है। अभी आगे देखिए बच्चों, दो नंबर का दोहा है। दो नंबर के दोहा में क्या कहा गया है कि आवत गारी एक है, उलटत होई अनेक, कह कबीर नहीं उलटिए वही एक की एक। देखिए इस दोहा में जो शब्दार्थ है, जैसे आवत शब्द है, आवत शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? आते हुए। क्या होता है? आते हुए। गारी शब्द है, गारी शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? गाली। जो गाली देते हैं वह गारी शब्द का अर्थ होता है गाली। और उलटत, उलटत शब्द यहाँ पे देखिए बच्चों, यहाँ पे उलटत शब्द है। उलटत शब्द का अर्थ क्या होता है? पलट कर। उलटत शब्द का अर्थ क्या होता है? पलट कर। और दूसरा शब्द है होई। होई शब्द का अर्थ क्या होता है? होती। क्या होता है? होती अर्थ होता है। अभी यहाँ पे देखिए बच्चों, यहाँ पे अनेक शब्द है। अनेक शब्द का अर्थ क्या होता है? बहुत सारी, यह शब्द के अर्थ है। अभी देखिए इस दोहे में कबीर जी क्या कहना चाहते हैं, तो वो देखिए बच्चों, इस दोहे में प्रस्तुत साखी जो है हमारी हिंदी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग तीन से ली गई है। इस साखी के कवि कबीरदास जी है। इसमें कबीरदास कबीर कबीर ने अपशब्द सुनकर उप, उस पर ध्यान न देने की बात कही है। तो देखिए बच्चों, इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि जब हमें कोई गाली देता है तब हाँ वह एक होती है, पर हम पलटकर उसे भी देते हैं तो वह बढ़ते बढ़ते अनेक हो जाते हैं। इसलिए जब हम उसकी एक गाली पर ही ध्यान नहीं देंगे तो वह वहीं खत्म हो जाएगी, अर्थात वह एक की वह एक की एक ही रह जाएगी। यह इस दोहे में कबीरदास जी कहना चाहते हैं। अभी देखिए बच्चों, तीन नंबर का दोहा है। तीन नंबर के दोहे में क्या कहा गया है कि माल तो कर में फिरे जा जीभी फिरे मुख माह, मनुआ तो दहु दिसी फिरे यह तो सुमिरन नाहे। देखिए बच्चों, इस दोहे में शब्दार्थ है। इस दोहे में शब्दार्थ है जैसे कि माला, माला तो कर। यहाँ पे देखिए बच्चों, यह शब्द है माला तो कर। माला तो कर शब्द का अर्थ क्या होता है?
हाथ, क्या? हाथ। माला तो कर मतलब क्या? हाथ। देखिए अभी दूसरा शब्द है, जैसे दूसरा शब्द है फिरे। यहाँ पे देखिए ये शब्द है फिरे। फिरे का अर्थ क्या होता है बच्चों? फिरे का अर्थ है घूमना। फिरे का अर्थ क्या होता है? घूमना। अभी जिभी, यहाँ पे जिभी, जिभी शब्द का अर्थ क्या होता है? जिभी शब्द का अर्थ होता है जीभ। क्या होता है? जीभ। आगे देखिए बच्चों, मुख, मुख शब्द का अर्थ होता है मुंह। मुख शब्द का अर्थ क्या होता है? मुंह होता है। और यहाँ पे देखिए माही, माही शब्द है। माही शब्द में माही मतलब मैं, माही मतलब क्या? मैं। माही शब्द का अर्थ होता है मैं। और मनुआ, मनुआ मतलब क्या? मनुआ मतलब मन। मनुआ मतलब क्या? मन। यह मनुआ शब्द का अर्थ होता है। आगे देखिए बच्चों, दहु, यहाँ पे देखिए दहु शब्द है। दहु शब्द का अर्थ क्या होता है? दसों। क्या? दसों, दस। अभी दिशी, दिशी शब्द, यह यहाँ पे दिशी शब्द है। दिशी शब्द का अर्थ होता है दिशा। दिशी शब्द का अर्थ क्या होता है? दिशा। अभी यहाँ पे देखिए बच्चों, एक शब्द दूसरा है तो। तो शब्द का क्या होता है? तो शब्द का तो क्या होता है? तो होता है। यहाँ पे तो मतलब तो के ऊपर दो मात्रा दे गए हैं, तो यहाँ पे तो के मात्रा दो होती, दो दी गए तो उसमें अर्थ होता है तो, मतलब तो के ऊपर एक मात्रा दी जाती है। अब देखिए सुमिरन, यहाँ पे देखिए सुमिरन शब्द है। सुमिरन शब्द का अर्थ है स्मरण, याद करना। तो यह इस दोहे में शब्दों का अर्थ होता है। अभी देखिए बच्चों, प्रस्तुत साखी हम हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन से ली गई है। इस साखी के कवि है कबीरदास जी है। इसमें कबीर प्रभु नाम स्मरण पर बल दे रहे हैं। तो देखिए बच्चों, इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि माला को हाथ में लेकर मनुष्य मन को घूमता है, जीभ मुख के अंदर घूमती रहती है, परंतु मनुष्य का चंचल मन सभी दिशाओं में घूमता रहता है। मानव मन गतिशील होता है जो बिना विचारे इधर उधर घूमता रहता है, परंतु ये भगवान का नाम क्यों नहीं लेता? यही इस दोहे में कबीरदास जी कहना चाहते हैं। अभी देखिए बच्चों, चौथे नंबर का जो दोहा है, चौथे नंबर का दोहा में क्या कहा गया है कि कबीर घास न निंदिए जो पाऊ तली होई, उड़ी पड़े जब आंख में खरी दुहेली होई। तो इस दोहे में शब्दार्थ है। शब्दार्थ में देखिए बच्चों, यहाँ पे जैसे कि शब्दार्थ में शब्दार्थ में दिए है निंदीय, तो यहाँ पे निंदीय शब्द है। निंदीय शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? निंदीय शब्द का अर्थ होता है निंदा करना, प्रशंसा करना, यह होता है। जैसे पाऊ, पाऊ शब्द है, पाऊ शब्द का अर्थ क्या होता है? तली हुई, मतलब क्या? तली। क्या हो, क्या शब्द होता है बच्चों? तली। अभी देखिए यहाँ पे देखिए बच्चों, जैसे उड़ी, उड़ी पड़े, उड़ी पड़े मतलब क्या? तो यहाँ पे देखिए बच्चों, तल, अभी आँखी, यहाँ पे देखिए आँखी शब्द है।
आँखी का अर्थ क्या होता है? आँख। आँखी का शब्द क्या होता है बच्चों? आँख। और पाँव का अर्थ क्या होता है? यहाँ पे देखिए, पाँव का अर्थ होता है पाँव। पाँव का अर्थ क्या होता है? पाँव। और और तली, तली का अर्थ क्या होता है? नीचे, पैर के नीचे का भाग, जो उससे क्या कहते हैं बच्चों? तली। तली का नीचे का भाग। और खरी, यहाँ पे देखिए इस दोहे में खरी शब्द दिया हुआ है। खरी शब्द का अर्थ क्या होता है? कठिन। क्या होता है बच्चों? कठिन। अभी दूसरा शब्द है दुहेली। दुहेली शब्द का अर्थ होता है दुख देने वाली। दुहेली शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? दुख देने वाली। तो यह इस दोहे में शब्दों का अर्थ होता है। अभी इस दोहे में कबीरदास जी, कवि कबीरदास जी क्या कहना चाहते हैं उसके बारे में हम अभी समझ लेते हैं। तो आइए बच्चों, प्रस्तुत साखी हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन से ली गई है। इस साखी के कवि कबीरदास जी है। इसमें कबीरदास जी छोटे को कमजोर समझकर उससे दबाने वाले को चेतावनी दे रहे हैं। तो देखिए बच्चों, इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि हमें कभी घास को छोटा समझकर उसे दबाना नहीं चाहिए, क्योंकि जब घास का एक छोटा सा तिनका भी आंखों में गिर जाता है तो वह बहुत दुख देता है। अर्थात हमें छोटा समझकर किसी पर अत्याचार नहीं करना चाहिए। तो यही कबीरदास जी इस क, इस दोह में कहना चाहते हैं। अभी अंत में देखिए बच्चों, जग में बेरी कोई नहीं जो मन शीतल होए, या आपा को डारी दे दया करे सब कोई। तो इस दोहे में जो शब्दार्थ है वो शब्दों का अर्थ हम जान लेते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे जग शब्द है। जग मतलब क्या? जग का शब्द, जग शब्द का अर्थ होता है संसार। क्या होता है? संसार। अभी देखिए दूसरा शब्द है, जैसे दूसरा शब्द है बेरी। यहाँ पे देखिए बच्चों, बेरी, बेरी शब्द का अर्थ होता है शत्रु। क्या होता है? शत्रु। और शीतल, शीतल मतलब क्या? शीतल मतलब शांत। शीतल शब्द का अर्थ क्या होता है? शांत होता है। अभी शांत होता है यार, शांति होती है, तो यह शीतल शब्द का अर्थ होता है। जैसे यहाँ पे देखिए आपा शब्द है। आपा शब्द का अर्थ क्या होता है? स्वार्थ। आपा शब्द का अर्थ क्या होता है? स्वार्थ होता है। तो देखिए इस दोहे में कबीरदास जी क्या कहना चाहते हैं कि प्रस्तुत साखी हमारी हिंदी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग तीन से ली गई है। इस साखी के कवि कबीरदास जी है। इसमें कबीरदास जी मनुष्य को स्वार्थ त्याग कर दयावान बनना की बनाने की सीख दे रहे हैं। तो देखिए कबीरदास जी क्या कहना चाहते हैं कि इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि मनुष्य का मन अगर शांत है तो संसार में कोई शत्रु नहीं हो सकता। यदि सभी मनुष्य स्वार्थ का त्याग कर दें तो सभी दयावान बन सकते हैं। अर्थात मनुष्य को अपनी कमजोरियों को दूर करके संसार में प्रेम और दया फैलाना चाहिए। तो यही इस दोहे में कवि कबीरदास जी हमें कहना चाहते हैं। बच्चों, तो यहाँ पर इस कबीरदास जी के दोहे में आप सभी को सम, अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अच्छे से समझ में नहीं आया है तो फिर से आप यह वीडियो एक बार देखकर अच्छे से समझने की कोशिश कर सकते हो। धन्यवाद बच्चों।